आप सभी भक्तजनों को सावन की असीम शुभकामनाएं। सावन का महीना भगवान शिव की भक्ति और मां पार्वती की शक्ति को समर्पित है। इस महीने पूजा पाठ से जुड़े नियमों का पालन करने के अलावा खाने पीने में भी कुछ बातों का खास ख्याल रखना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि सावन में साग खाना अशुभ होता है। इसके पीछे धार्मिक कारण भी माना गया है और वैज्ञानिक तर्क भी है। तो चलिए आपको बताते हैं कि क्यों सावन में साग को लेकर धार्मिक मान्यता है और वैज्ञानिक कारण क्या कुछ है। सावन में साग नहीं खाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव को प्रकृति से बहुत प्रेम है। ऐसे में साग पात को तोड़कर खाना शुभ नहीं होता। ऐसा करने से शिव जी अप्रसन्न होते हैं। वहीं दूसरी तरफ वैज्ञानिक तर्क ये कहता है कि सावन के महीने में साग में पित्त बढ़ाने वाले तत्वों की मात्रा बढ़ जाती है, जो कि पाचन में परेशानी पैदा करती है। दूसरी तरफ सावन में बारिश अधिक होती है और अधिक बारिश होने की वजह से हरे साग में कीट पतंगों की संख्या बढ़ जाती है। ऐसे में उन्हें खाना अच्छा नहीं होता और सेहत को भारी नुकसान भी पहुंच सकता है। इसीलिए सावन में जहां तक हो सके साग न खाएं। सावन के महीने में मौसम में पहले से ही नमी और ठंडक रहती है। दही की तासीर भी ठंडी होती है। ऐसे में दही का सेवन करने से भी आपको सर्दी जुकाम की परेशानी हो सकती है। इसीलिए अधिक जरूरी ना हो तो सावन के महीने में दही का इस्तेमाल न करें। सावन के महीने में दूध का सेवन भी करना नुकसानदेह माना जाता है। इसके पीछे भी धार्मिक और वैज्ञानिक कारण दोनों हैं। सावन में ऐसा कहा जाता है कि गाय और भैंस जो हरा चारा खाती हैं, उसके साथ वे काफी मात्रा में कीट पतंगों का भी भक्षण कर लेती हैं। इसीलिए दूध में बैक्टीरिया होने की जो संभावनाएं हैं वो काफी ज्यादा बढ़ जाती हैं। इसीलिए सावन में दूध का सेवन न करें तो बेहतर है। सावन के महीने में भूलकर भी मांसाहार या फिर लहसुन और प्याज का सेवन न करें। ऐसा माना जाता है कि ये चीजें शरीर में गर्मी पैदा करती हैं और इस वजह से आपका मन भोग वासना की तरफ आकर्षित हो जाता है, जो कि भगवान शिव की भक्ति में बाधा उत्पन्न करता है। इसीलिए जरूरी है कि सावन के महीने में मांसाहार और लहसुन प्याज से दूर रहें। आप और भी जानकारी अगर जानना चाहते हैं तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, पूछ सकते हैं। आपके सामने इससे संबंधित और भी तमाम जानकारियां लेकर हाजिर होते रहेंगे। बने रहिए Indianews के साथ। धन्यवाद। एक बार फिर से आप सभी को सावन की ढेरों शुभकामनाएं।